हेलो स्टूडन्स, वेलकम तुडेज वर्ग, चोइन दडोट टू मैक स्टेंडिंग लाइन, आज हम क्या सिखेंगे? स्टेंडिंग लाइन, क्या सिखेंगे हम स्टेंडिंग लाइन, यहाँ पर जो दिया हुआ है, वो हम पहले धीरे धीरे ट्रेस करेंगे, एक डोट को दू से छोइंट करेंगे और हम स्टेंडिंग लाइन बनाएंगे तो चलो स्टेंडिंग लाइन बनाना स्टार्ट करें देखो students कितनी अच्छे तरीके से हमने standing line बनाई एक dot को दूसरे dot के साथ दिरे दिरे हम trace करेंगे इसे क्या कहते हैं? standing line क्या कहते हैं? तो देखो students कितनी अच्छी तरीके से हमने सब line trace कर लिया कर लिया ना? तो चलो अभी हम two dots में standing line बनाना सिखते हैं तो students आगे हमने अभी क्या सिखा? standing line कैसे की थी? पहले हमने trace की थी अभी हम कैसे सिखेंगे? दोनों dot को joint करना एक dot को दूसरे dot के साथ हम joint करेंगे और क्या बनाएंगे? standing line तो चलो start करें standing line standing line standing line standing line कितना easy है standing line बनाना? easy है न? speak and write standing line standing line standing line standing line की है न students. तो students अब हम क्या सिखेंगे? आगगे हमने क्या सिखा? standing line. अब हम क्या सिखेंगे? sleeping line. क्या सिखेंगे? sleeping line. join the dots to make sleeping line. यहाँ पर parrot है और यह चिली है. parrot के पास जो dot दिये हुए है वो आमें दिरे दिरे ट्रेस करके चिल्ली के पास ले जाना है और हमें यहाँ पर क्या बनाना है sleeping line क्या बनाना है sleeping line तो चलो start करें अराम से तीरे-दीरे हम दोट को joint करेंगे इसे क्या कहते है sleeping line क्या कहते है sleeping line sleeping line sleeping line देखो कितनी अच्छी तरीके से हमारी sleeping line बन रही है बन रही है ना तो देखिए students कितनी अच्छी तरीके से हमने sleeping line को trace किया किया ना तो चलो अभी हम two dots बना कर sleeping line बनाना सिखते है तो चलो अब sleeping line की practice करें two dots में sleeping line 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 देखो students कितना easy है sleeping line बनाना easy है ना कितनी अच्छी तरीके से हम sleeping line बनाई पहले हमने dot joint किये और अभी हम two dots में sleeping line बना रहे हैं speak and write sleeping line तो देखो students कितनी अच्छी तरीके से हमने standing line and sleeping line दोनों की practice की हैं बिल्कुल इसी तरीके से आप लोगों को भी sleeping line and standing line की practice करनी हैं मुझा झाल